Welcome back my dear MEDprep Ji student. काफ़ी बच्चों के काफ़ी सारे क्वेरी आए रिलेटेड टू सिलेबस। ये neet scam 2024 जो है, इसके बारे में आज इस video में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि काफ़ी बच्चों की क्वेरीज आए कि सिलेबस रिड्यूस हो गया, क्या कंपटीशन काफ़ी टफ हो जाएगा, क्या रिड्यूस हो जाएगा, सिलेबस में रिडक्शन से क्या इफेक्ट होने वाले 2024 के जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या स्ट्रेटजी अपनाना चाहिए, क्या मोटिवेशन रखना चाहिए, सारे बातों को डिस्कस करेंगे। रियलिटी में ये neet 2024 का scam ही है। ये जो भी गवर्नमेंट या पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं, इनके नए नए सिलेबस, नए नए अप्रोच आते रहेंगे, आपको उसके अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा। क्या रियलिटी में neet 2024 टफ होने वाला है? तो यस, काफ़ी बच्चों का क्वेश्चन था और यस, रियलिटी में neet 2024 काफ़ी टफ होने वाला है। कैसे टफ होने वाला है इसको हम डिकोड करेंगे। इसके बारे में मैं बता देना चाहता हूँ, सिलेबस में काफ़ी सारे रिडक्शन हुए हैं, मतलब जो पुराने सिलेबस में जो टॉपिक्स थे उनको हटा दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वेटेज रखने वाले टॉपिक्स थे उनको हटा दिया गया है। इसके रिलेटेड मैं पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ पे आप चेकआउट कर लेना। तो इससे क्या इफेक्ट आने वाले हैं कि जो हम पहले ही देख चुके हैं 2023 में कि कटऑफ कितना ऊपर आ गया था, इस बार कटऑफ और ऊपर जाने वाला है क्योंकि रिडक्शन आ गया है। जो बच्चे अभी तक नहीं भी पढ़ रहे थे उनके पास भी एक अपॉर्चुनिटी हो गया है कि वो पढ़ के अच्छा स्कोर कर पाए। कंपटीशन काफ़ी टफ हो गया है, मगर कोई बात नहीं, अब MEDprep Ji के स्टूडेंट है, आपको बिल्कुल सोल्यूशन मिलेगा इसके लिए। आगे video में बढ़ने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ, कल और कल मैं आ रहा हूँ unacademy पे live free of class, free class होने वाला है unacademy पे, आप सभी को ज्वाइन करना है। काफ़ी इंटरेक्टिव video होने वाला है। टाइमिंग आपको स्क्रीन पे दिख रहा है और डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं। कल आपको आ जाना है, लाइव क्लास ज्वाइन करना unacademy पे। तो जैसे हम बात कर रहे थे कि क्या हमें इसके इफेक्ट देखने को मिलेंगे, तो सबसे पहले हम एक सब्जेक्ट वाइज इसके अप्रोच लेने लेते हैं कि जो बायोलॉजी के हैं, बायोलॉजी में रिडक्शन काफ़ी हो गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हट गए हैं, ये आपको पता होना चाहिए कौन से टॉपिक हट गए हैं, इसके रिलेटेड भी पीडीएफ आप देख लेना। तो इससे होगा क्या कि आपको एनसीईआरटी के हर एक लाइन को तो जो आप पढ़ रहे थे, हर कोई बोलता है एनसीईआरटी की हर एक लाइन पढ़ो, वो तो पढ़ना ही है आपको, उसके साथ नई अप्रोच भी रखने हैं कि थोड़े क्वेश्चन ट्रिकी तो नहीं, काफ़ी इजी क्वेश्चन आएंगे, तो आप उसमें कंफ्यूज मत हो जाओ ना कि इतने इजी क्वेश्चन क्यों आ रहे हैं। जब हम फिजिक्स की बात कर रहे होंगे, फिजिक्स 2023 से 2024 में थोड़ा सा आपको हार्ड देखने को मिलेगा। किस लेवल पे हार्ड देखने को मिलेगा? कैलकुलेशन लेवल पे थोड़ा लेंदी बनेगा क्वेश्चन। आपको मैं हमेशा से बोलता आ रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट पे फोकस करो, और यहाँ पे आपको यही देखने को मिलेगा कि जो बच्चे कॉन्सेप्ट पे फिजिक्स पे ध्यान दे रहे होंगे उनके फिजिक्स के क्वेश्चन सॉल्व होते दिख रहे हैं मुझे 2024 में।
केमिस्ट्री की बात कर रहे हैं, केमिस्ट्री में जहाँ तक है कि बात मॉडरेट ही आएगा, इनऑर्गेनिक हो ऑर्गेनिक हो जो भी है, आपको केमिस्ट्री में मॉडरेट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। सिलेबस के अकॉर्डिंग देखना है, मगर केमिस्ट्री के लिए उतना टेंशन लेने वाली बात नहीं, मगर बायोलॉजी काफ़ी इजी होने वाला है, उससे होगा कंपटीशन टफ। उसकी तैयारी करने के लिए आपको कुछ नहीं, बस ये नए अप्रोचों को अपने दिमाग में रखना है, आगे पढ़ते रहना है। अब यहाँ पे दो चीज़ें हमें दिखते हुए नज़र आ रही है कि ये तो बच्चा वो होगा जो अभी तक neet का उतने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं कर पाया होगा, उसको ये बेनिफिट होगा, कम सिलेबस है और पढ़ने का टाइम अच्छा खासा है, वो पढ़ के आपके लिए वो कंपटीशन हाई करेगा। जो बच्चे पहले से पढ़ते आ रहे हैं, कुछ टॉपिक ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इन्होंने रिड्यूस कर दिया है जो इसको neet scam ही बना रहा है। ये neet scam हो चुका है, आपको इससे बस बाहर निकलना है। बाहर कैसे निकलेंगे? जो आप पढ़ते आ रहे हैं आप फिर से पढ़ना स्टार्ट करो। जो सिलेबस में रिड्यूस किया गया उस पर बिल्कुल भी ध्यान मत दो। जो हाई वेटेज सिलेबस जो पहले था वो अब भी है। अब इनका पता नहीं इनका अप्रोच क्या है, neet में क्या करना चाह रही है कोई नहीं बता सकता है। कल के डेट में क्या नया अपडेट और न्यूज़ आ जाए ये हमें भी नहीं पता और किसी को नहीं पता। मगर हमें ये पता है कि हमें neet क्लियर करके 2024 में एक अच्छे मेडिकल कॉलेज में जाना है और हमें एक अच्छा doctor बन के निकलना है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो न्यूज़ आते हैं सिलेबस के रिगार्डिंग या कुछ भी, ये neet scam जो भी हो रहे हैं, इनसे आपको बच के रहना है, अपने पढ़ाई पे ध्यान देना है बस। अगर आपको ये पता रहेगा आपको पढ़ना क्या है ना, तो आपके लिए neet निकालना बड़ा आसान हो जाएगा। तो कुछ नहीं करना है, जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग एक नया टाइम टेबल, नया स्ट्रेटजी मैं बना के दूंगा नेक्स्ट video में, ज़रूर देखना और उसको फॉलो करना। अभी के लिए इतना ही। और unacademy पे कल लाइव जाने वाला हूँ, वहाँ पे आपको आके ज्वाइन करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट unacademy पे क्लास होने वाला है। चलो अभी के लिए इतना ही। Okay, good luck my dear MEDprepji student, futures के doctor.